मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सो दशरथ अजिर बिहारी।
Ram सिया Ram सिया Ram जय जय Ram, Ram सिया Ram सिया Ram जय जय Ram.
Sita श्रद्धा देश की, Ram अटल विश्वास। Ramayan तुलसी रचित, हम तुलसी के दास। मुनि याज्ञवल्क्य ने भरद्वाज से शिव का ब्याह प्रसंग कहा। तन पुलकावली आंखों में अश्रु, मन लालायित मुख मौन रहा। कहा याज्ञवल्क्य ने आप धन्य अनुरागी शंभु विरक्त के हैं। यही Ram भक्त का परिचय है, यही लक्षण Ram भक्त के हैं। जिस भाग्यहीन की सत्यम शिवम सुंदरम के प्रति प्रीति नहीं, वह Ram को स्वप्न में भी न रुचे, उसे Ram कभी मिलते न कहीं। मैंने वर्णन कर शिव का चरित्र इस मन पवित्र को जांच लिया। तुम्हें Ram के सेवक रघुवर प्रिय कह कर सर्वोपरि स्थान दिया। ओ जिस पर रघुवर कृपा लुटाए, उसके मन शारदा बसाए। Ram जिसे दे चरणों में स्थान, Ram के गुण वही करे बखान। ओ उन्हीं Ram को शीश झुकाऊं, उनकी ही शुभ कथा सुनाऊं। मेरे तो आश्रय बस Ram, कथा कहाना उनका काम।
अति रमणीय मनोज्ञ छटा कैलाश महापर्वत की। यहाँ उमा की ज्योति अलौकिक सत्ता शिव संयत की। इस गिरि पर विशाल तम बरगद सघन है जिसकी छाया। वृक्ष शिरोमणि यही के जिसका यश वेदों ने गाया। महादेव जी मुदित सुतरु अपने प्रांगण में पाकर, ध्यान धरे प्रभु बाघांबर यहाँ अपने हाथ बिछाकर। महादेव जी कहाँ किसी बरगद विशाल से कम है, ये तो तीनों लोक को छाया देने में सक्षम है। एक दिन बैठे थे यहाँ गौरी संग भगवान, पार्वती को आ गया पूर्व जन्म का ध्यान। ओ जगपति मम पति हे त्रिपुरारी, मदन विजेता भव भयहारी, तुम्हारी महिमा अपरंपार, तुम वरदानों के भंडार। ओ कर विषपान हुए शिव स्वामी, शंभु स्वयंभु नमामि नमामि। तव गुण करुणा स्नेह ममत्व, इनसे निर्मित है शिव तत्व। मम सेवा मम प्रीति से यदि प्रसन्न भगवान, Ram कथा कहकर हरो मेरा सकल अज्ञान, कर दो शांति प्रदान।
कल्प वृक्ष जब आपके जैसा लिखा है प्रभु भाग्य में मेरे, ज्ञान से फिर कंगाल रहूं क्यों, किस लिए भोगूं भ्रम के अंधेरे। क्या Shri Ram है दशरथ नंदन, क्या Shri Ram है दशरथ नंदन, जो डाले माया के घेरे। या है निर्गुण ब्रह्म के जिनके वेदों के पन्नों पे बसेरे, या है निर्गुण ब्रह्म के जिनके वेदों के पन्नों पे बसेरे। आप स्वयं भी तो सदा जपते उनका नाम, आपको मानव Ram से क्यों ममत्व क्या काम। यदि वे राजकुमार तो ब्रह्म से कैसा मेल, पर ब्रह्म है तो करें क्यों माया का खेल। पर ब्रह्म की स्त्री कहाँ, कहाँ कोई परिवार, सिया विरह के बोझ से कातर क्यों करतार। ओ सब रहस्य उद्घाटन कीजिए, समाधान मेरी भ्रांति को दीजिए। मोह करें जो मेरा भंग, कहिए ऐसे Ram प्रसंग। ओ कौशल्या को दर्शन दीना, किस विधि बाल चरित हरि कीना। मोह करें जो मेरा भंग, कहिए ऐसे Ram प्रसंग।
ओ धनुष आपका कैसे तोड़ा, जनक सुता से नाता जोड़ा। मोह करें जो मेरा भंग, कहिए ऐसे Ram प्रसंग। शोधी लग्न वशिष्ठ ने राज तिलक के हेतु, के कई के दो वर बने कैसे राहु केतु। ओ पितु के वचन करने को पालन, क्यों छोड़ा युवराज का आसन। मोह करें जो मेरा भंग, कहिए ऐसे Ram प्रसंग। ओ कैसे दिन कानन में बिताए, सुकुमारों ने क्या दुख पाए। मोह करें जो मेरा भंग, कहिए ऐसे Ram प्रसंग। किया भूमि पर शयन और कंदमूल आहार, दीनहीन बन कर रहे क्यों जग के दातार। ओ किन किन को मुख चंद्र दिखाए, किन ऋषियों के दर्शन पाए। मोह करें जो मेरा भंग, कहिए ऐसे Ram प्रसंग। प्रभु ने किया अरण्य में किन किन का संहार, पंचवटी का वास अब कहिए कर विस्तार। ओ कैसे छल से आया Ravan, Sita हरण हुआ किस कारण। मोह करें जो मेरा भंग, कहिए ऐसे Ram प्रसंग।
शबरी को दी कौन सी नौ प्रकार की भक्ति, झूठे फल खा सिद्ध की निश्चल प्रेम की शक्ति। हुआ वीर हनुमान से किस प्रकार साक्षात, बाली वध सुग्रीव की कहो मित्रता नाथ। फिर पवन पुत्र सिय की सुधि लेने किस प्रकार पहुँचे लंका।
लंका को भस्म कर Ram नाम का कैसे बजा दिया डंका।
वानर ऋक्षों संग किस प्रकार Ravan का नाश समूल किया।
शरणागत हुए विभीषण को कैसे लंका का राज दिया।
अपनी अर्धांगिनी Sita की फिर अग्नि परीक्षा ली कैसे।
करुणामय प्रभु कोमल स्वभाव निष्ठुर किस हेतु हुए ऐसे।
अपनी रमणीय अयोध्या में किस किस को संग लेकर आए, कैसे वो अंधेरे
दूर हुए
जो चौदह वर्षों
तक छाए।
हुई भूमिगत जानकी दे प्रभु को संतान, सरयू में रघुवर
किया
किस विधि महाप्रयाण। यदि आपकी छाया हूँ मैं, यदि आप मेरे प्राण हैं, तो वो समस्त कथा कहें जिससे
श्रवण अनजान है।
संदेह उपजा पूर्व भव में Ram को लेकर मुझे, वह दंड पाया सुख के सारे दीप एक एक कर बुझे। वह दंड पाया सुख के सारे दीप एक एक कर बुझे। संदेह का कुछ अंश मन में आज तक भी शेष है, उसे दूर कीजिए महेश, अनुरोध नाथ विशेष है। गिरिजा में श्री रघुवीर के प्रति स्नेह जब देखा नया, आनंद घन शिव जी का परमानंद से मन भर गया। आनंद घन शिव जी का परमानंद से मन भर गया। ओ पार्वती की जिज्ञासा पर हरि रस में डूबे शिव शंकर, लगे देखने Ram चरित्र अद्भुत अनुपम सरस पवित्र। ओ शंभु दो घड़ी ध्यान लगा कर, खींच के मन फिर लाए बाहर। तन पुलकित नैनों में नीर, अंतर में अंकित रघुवीर।
सत्य झूठ की हो न यदि वास्तव में पहचान, रस्सी पर भी सर्प का भ्रम करते मतिमान।
कभी वास्तविक सत्य का हो जाए यदि ज्ञान, विसरे माया जगत की देखे स्वप्न समान। ओ बंधु बाल रूप अन्योत्तम, सर्व सिद्धियां सुलभ बिना श्रम। सुर नर मुनि साधक मतिमान, बाल रूप का धरते ध्यान। ओ मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। दशरथ नंदन कौशल चंद, रामचंद्र प्रभु आनंद कंद।
हो शिव जी नमन Ram को करके, बोले वचन सुधा में भर के।
उपकारी गिरिजा तुम प्रश्न तुम्हारे सरस वरण्य।
गिरिजा तुम धन्य, प्रश्न तुम्हारे सरस वरण्य।
श्री रघुनाथ प्रसंग सुनने को इच्छुक हो तुम, ज्यों जग पावनी गंग ऐसी है रघुवर कथा।
Ram पदों पर नेह प्रिय तुम्हारा पूर्णतः, प्रश्न ये निसंदेह पूछे जग कल्याण हित।
मेरे मत से महादेवी का अंतरतम निर्मल दर्पण है, इस पर न मोह दुख भ्रम के तृण, संदेह का एक न रजकण है। ऐसा निर्मल दर्पण पाना संभव है हरि अनुकंपा से, अन्यथा तार्किक देखे हैं गंगा तट पर मरते प्यासे। Jai Shri Ram. सोई जानई जेहि देहु जनाई, जानत तुम्हि तुम्हि होई जाई। Shri Ram जब चाहें कि उन्हें कोई जाने तभी जान सकता है, वही देख सकता है जिसे वे अंतर्दृष्टि प्रदान करें। उनका निवास उन्हीं हृदयों में होता है जिनमें कलुष की किंचित भी कालिमा नहीं, तर्क नहीं, संदेह नहीं, केवल विश्वास है और समर्पण। समर्पण भी उनकी स्वीकारोक्ति के बिना संभव नहीं। तो बात घूम फिरकर Ram की इच्छा पर ही आती है।
हरि की इच्छा सर्वोपरि है, इच्छा का प्रेरक भी हरि है। हरि ने भी बात ये मानी है,
ये Ramayan Shri Ram की अमर कहानी है।
अमर कहानी है। ये Ramayan Shri Ram की अमर कहानी है। वह पूर्व जन्म वाली शंका फिर स्मरण तुम्हें हो आई है, और समाधान में शंका के जनहित कल्याण भलाई है। अब Ram परीक्षा लेने को भेजूंगा तुम्हें कदापि नहीं, तुम फिर न सिया का रूप धरो, मैं तुम्हें गवा दूं फिर न कहीं। ओ सुनो उमा Shri Ram की लीला, चित्त करे जो भाव से गीला। सुरगण का करती कल्याण, असुरों को वारुणी समान। ओ कामधेनु हरि कथा सुहानी, सेवत सब सुख देत भवानी। सुरगण का करती कल्याण, असुरों को वारुणी समान। Ram के नाम असंख्य हैं, Ram की कीर्ति अनंत। अगणित गुण महिमा अगम, गावे श्रुति मत संत। हे गिरिराज किशोरी आज तुम्हारी प्रीति के कारण Ramayan का मति अनुसार करूंगा मैं पारायण। प्रेयसी प्रश्न तुम्हारे प्रिय, जिज्ञासा प्यारी प्यारी। कथा श्रवण की तुम पात्री, मैं कहने का अधिकारी।
राघव कथा श्रवण करो मनोयोग के साथ, वचन किरण के स्पर्श से खिले हृदय जल जात, हो आध्यात्म प्रभात। निर्गुण सगुण में भेद न विवाद कोई, आगम निगम ये भेद बताते हैं। अनुरागी पूजते हैं सगुण की प्रतिमा को, मन में बैरागी निर्गुण को बसाते हैं। पंडित पुरोहित आराधते हैं मंत्र द्वारा, ज्ञानी ज्ञान चक्षुओं से दर्शन पाते हैं। निर्गुण सगुण में गुण की प्रधानता है, दोनों पर ब्रह्म परमेश्वर कहते हैं। निर्गुण सगुण पृथक पृथक, कैसे दोनों एक। बोली उमा की दीजिए सम्यक मुझे विवेक, कैसे दोनों एक। जल और ओले में न मूलतः भेद कोई, वास्तव में ओला जल ही का निर्माण है। एक है तरल और एक है सघन, यहाँ प्लावित और संचित में जल ही तो प्राण है। मिट्टी और पृथ्वी में कहाँ पार्थक्य के पाषाण पर्वत, पर्वत ही पाषाण है। मन जिससे प्यार करे, आत्मा स्वीकार करे, आस्था उसी पे रखने में कल्याण है।
रवि Ram सच्चिदानंद रूप, वहाँ मोह रात्रि की पैठ नहीं। आलोक पुंज प्रकृतिस्थ ब्रह्म, विज्ञान प्रभात भी नहीं कहीं। है हर्ष शोक अज्ञान ज्ञान, अभिमान अहमता जीवों में। है Ram परात्पर परम पुरुष, वे लिप्त कहाँ इन दोषों में। सब जीवों में है प्रकट वही, वही अखिल निखिल के स्वामी हैं। वे आदिकाल से विद्यमान, वे ही आगत आगामी हैं। Shri Ram नाम में शिव जी ने सब विशेषणों को सजा दिया। जय रघुकुल मणि जय रमानाथ, कह शीश Ram को झुका दिया। मायापति है Ram जी, ज्ञान सुगुण भंडार। उनकी सत्ता से मिले मोह का जब आधार, माया हो साकार।
ओ ऐसी परब्रह्म की माया, छाया तक कोई छू नहीं पाया।
निर्गुण सगुण रूप है एक, भजो के माने जिसे विवेक। वेद न जिनके भेद को जाने, मुनि जी ने तप कर पाना चाहे।
हम अर्थात सदा शिव जिनको ध्यान समाधि में लाना चाहें।
धर्म धरा सुर नर मुनि द्विज की, धर्म धरा सुर नर मुनि द्विज की रक्षा को जो आना चाहे, वे ही दशरथ नंदन Ram जो भक्तों के हाथ बिकाना चाहे।
असुर निकंदन कौशल चंदन प्रण पर प्राण लुटाना चाहे।
काशी में मरने वाले को जिनके मंत्र से मुक्त करें हम।
गंगा की शुद्धता यमुना का प्रेम सरस्वती की वाणी का संगम।
भरत लखन शत्रुघ्न के भ्राता, भरत लखन शत्रुघ्न के भ्राता, जिनको सिया ने किया हृदयंगम। रामान्नास्ति परात्पर रघुवर है वही मर्यादा पुरुषोत्तम।
काल पुरुष वही पुरुष शिरोमणि, Ram ही मर्यादा पुरुषोत्तम।
कैसे भी Ram का नाम जपे कोई, इच्छा या के अनिच्छा द्वारा।
नाम प्रभाव से जन्म जन्म कृत पापों से पाए छुटकारा।
गोखुर के गड्ढे के समान वो, गोखुर के गड्ढे के समान वो तर जाए भव सिंधु अपारा। ललित ललाम को गुण यश धाम को, राजा Ram को नमन हमारा।
राजा Ram को गुण यश धाम को, बारंबार प्रणाम हमारा।
पार्वती Shri Ram का शिव पर भी स्वामित्व, मत देखो भ्रम दृष्टि से तुम उनका अस्तित्व।
जो Ram के ईश्वर होने पर संदेह तनिक भी लाते हैं, उनके सद्गुण सद्धर्म कर्म तत्काल नष्ट हो जाते हैं। तुम लक्ष्मी काली सरस्वती निज पर्यायों का ध्यान करो। शिव के नयनों से शिव के प्रियवर रघुवर की पहचान करो। सुने उमा ने शंभु से जब भ्रमनाशक बोल, Ram रूप लखने लगी प्रज्ञालोचन खोल, बिकी सत्य के मोल। गिरिजा निज कर कमल से चरण शंभु के थाम, बोली मुझको मिल गए अब यथार्थ मेरा। ओ हर तुमने हर भ्रम हर लीना, Ram रतन धन मोको दीना। आदि अनंत अलौकिक नाम, Shri Ram जय Ram जय जय Ram. हे नाथ अनुग्रह आपने मुझ पर कृपा कर जो किया, उसने विषाद प्रमाद जड़ता भ्रांति भ्रम सब हर लिया। हे नाथ मुझको Ram रस की बूंद बूंद पिलाइए, बसते जहाँ Shri Ram जी मुझको वहाँ ले जाइए। बसते जहाँ Shri Ram जी मुझको वहाँ ले जाइए। ओ मैं कौतूहल निर्मित नारी, मोह समझाए कहो त्रिपुरारी। पर ब्रह्म निर्गुण अविकार, के ही कारण लिया नर अवतार।
दरसा कर हरि चरण पर साची प्रीत प्रतीत। पार्वती ने पुनि लिया हृदय शंभु का जीत। जब देखी अपने प्यारे प्रभु पर श्रद्धा अपनी प्यारी की, तब भूरी भूरी शिव जी ने प्रशंसा की गिरिराज कुमारी की। फिर बोले काक भुशुंडी ने जो कही गरुड़ से Ram कथा, वह कथा सुनाएंगे तुमको, शिव मानस में है रची यथा। हरि अनंत अगणित सुगुण ललित रूप बहुनाम, यश असीम बल अमित है सुख मंगल के धाम। ऐसे मेरे Ram. ओ कथा प्रभु की कहूँ वहाँ तक, बुद्धि मेरी जाती है जहाँ तक। सविनय सुनो लगा कर ध्यान, कैसे ब्रह्म Ram भगवान। ओ एक रामावतार का कारण कह सकते हैं जन साधारण है, जिनमें भी तनिक विवेक, कारण उनके लिए अनेक। पर ब्रह्म परमात्मा पूर्ण पुरुष भगवान, Ram अनंत असीम है, सीमित है लघु ज्ञान, हो किस भांति बखान। ओ कहा शंभु सुनो उमा भवानी, बुद्धि विवेक ज्ञान मन बानी, इनसे परे कल्पनातीत, Ram वर्णनातीत पुनीत।
श्रुतिमत ज्ञानी संत कहें जो अनुमान अनुसार, बोध गम्य जो कुछ मुझे उसको छान विचार, कहूँ कथा सुख सार। ओ जब जब होए धर्म के हानि, बाढ़हि असुर अधम अभिमानी, उनका अत्याचार अन्याय जब सीमा लंघन कर जाए। ओ तब तब हरि धर विविध शरीर, दूर करें पीड़ित की पीड़ा, प्रणत पाल राखें निज आन, युग युग में प्रगटे भगवान। असुरों का संहार कर देवों को दे त्राण, जीवन दे उनकी कृपा, मरण में भी कल्याण। संभव है रामावतार के इतने सारे कारण, कारण कुछ भी हो प्राकट्य का हेतु अवश्य है Ravan. मैं उनके अवतार हेतु का वर्णन करता हूँ, सावधान संग चलो के दुर्गम पथ पर पग धरता हूँ। हरि के एक दो जन्म का करता यहाँ बखान, हे गिरि नंदिनी पार्वती सुनो लगा कर ध्यान। द्वारपाल हरि के दो प्यारे, जय और विजय कहाने वाले।
इन नामों से परिचित हैं हरि गाथा सुनने सुनाने वाले। सनकादिक के शाप से हैं ये, सनकादिक के शाप से हैं ये देह तामसिक पाने वाले। हुए हिरण्यकशिपु हिरण्याक्ष ये इंद्र का मान मिटाने वाले। ये दोनों बलवीर युद्ध में बड़े बड़े वीर हराने वाले। धर्वराह का रूप विष्णु ने हिरण्याक्ष का किया संहार। वध कर दिया हिरण्यकशिपु का प्रभु ने ले नरसिंह अवतार। असुर वंश में जन्मे परम भक्त प्रहलाद पे करुणाधार। कर दिया तीनों लोकों में उसके निर्मल यश का विस्तार। पुनर्जन्म में एक हुआ Ravan कुंभकर्ण दूजे का नाम। दोनों ही अतुलित बलधारी दोनों ही अभिजित संग्राम। करना इन्हें परास्त किसी विधि न था किसी के बस का काम। दुर्निवार दैत्यों के दमन को नारायण प्रगटे बन Ram. दो जन्मों में कैसे मिटता तीन जन्म का था जो श्राप। हरि के हाथों मरने पर भी नहीं मुक्ति से हुआ मिलाप। देवों का संताप गया नहीं गया नहीं संतों का ताप। कल्प कल्प में Ravan जन्मे कल्प कल्प में प्रगटे आप। जब कश्यप और अदिति ने विष्णु से मांगे विष्णु पूर्ण किया निज वचन को, तब यूं विष्णु सहिष्णु। कश्यप जी दशरथ हुए अदिति कौशल्या मात। इन दोनों के पुत्र बन प्रगट हुए श्रीनाथ। एक कल्प में सुरगण सारे दैत्य जलंधर द्वारा हारे। युद्ध हुआ शिव जी से भारी वध न सके उसको त्रिपुरारी।
दैत्य जलंधर की पत्नी थी तपस्विनी सतवंती। मृत्युंजय शिव से भी खल की मृत्यु की युक्ति न बनती। महासती के व्रत को हरि ने भंग कर दिया छल से। शिव जी ने वध किया जलंधर हरि के छल के बल से। ओ श्राप दिया जो महासती ने, उसको मान्य किया हरि श्री ने। उसी कल्प में दैत्य प्रधान जन्मा Ravan अति बलवान। हठी छली दंभी के जो पाप हुआ साकार, इस Ravan के हेतु प्रभु पुनः लिया अवतार। जाने सब संसार। याज्ञवल्क्य बोले सुनो मुनिवर भारद्वाज, हरि अवतारों की कथा वर्णी बहु कविराज, सो तुमसे कहूँ आज। जो नारद निशुदिन करे नारायण का जाप, एक बार वही दे गए नारायण को श्राप। ओ नारायण प्रिय नारद ज्ञानी, श्राप भरी क्यों बोले बानी। बोली उमा के ममनाथ, कथा कहो विस्तार के साथ। विहस कहा शिव ने उमा, नहीं कोई ज्ञानी मूढ़, सब माया रघुनाथ की, गूढ़ गूढ़ अति गूढ़, सब रहे मोह विमूढ़।
ज्ञानी जब ज्ञान के गुमान में डगर भूले, उसका गुमान प्रभु पल में मिटाते हैं। ध्यानी जब अपने को जाने बड़ा ध्यानी, तब उसके हृदय में वृक्ष मोह का लगाते हैं। शक्ति का दुरुपयोग करे जब शक्तिमान, तब प्रभु बाण उपयोग में लाते हैं। चाहे जो कराते नाच माया का नचाते, मूढ़ ज्ञानी को बनाते ज्ञानी मूढ़ को बनाते हैं। करूं Ram गुणगान भरद्वाज सादर सुनो, नहीं कोई Ram समान, Ram Bhajan में ही भला। कंदरा हिमालय की पवित्र गंगा जी निकट ही बहती थी, था आश्रम तप के योग्य वहाँ, सब दिव्यात्माएं रहती थी। नयनाभिराम यह स्थान अलौकिक, नारद को रमणीय लगा। सर्वांग सुंदरी प्रकृति देख, ध्यानी ऋषि रह गया ठगा ठगा। दिया दक्ष प्रजापति ने जो श्राप, नारद को स्थिर नहीं रहने का, उस श्राप की गति भी रुकी सुना जब स्वर समीर के बहने का। किया नारायण का स्मरण तो ऋषि की अविचल ध्यान समाधि लगी। हिम आच्छादित इस अंचल में जप तप करने की साध जगी।
योगी यतियों से रहे देवराज भयभीत, कोई तप बल से न ले स्वर्गलोक को जीत, कंपित हूँ बिन शीत। इंद्र योगी यतियों पे अखंड व्रतियों पे कामदेव द्वारा काम बाण चलवाते हैं। कोई भी तनिक यश नाम अर्जित करे, सुरपति उसको पचा नहीं पाते हैं। नारद जी नारायण नारायण जपते हैं, कोट कामदेव नारायण से लजाते हैं। लक्ष्मीकांत जिसकी सुरक्षा में स्वयं रहे, काम बाण वहाँ कुछ काम नहीं आते हैं। ओ मदन जब उस आश्रम में आया, फैला दी बसंत की माया, शीतल सुरभित मंद समीर, चलने लगी करने को अधीर। ओ सुमन युक्त हुए तरवर सारे, कोकिल कुहू के भ्रमर गुंजारे, सुर सुंदरियों के नृत्य और गान, ध्यान में बनने लगे व्यवधान। ओ जगत जई ऋतुओं का नायक, हुआ प्रसन्न निज देख सहायक, लगा बिछाने माया जाल, चली न चाल गली नहीं दाल। काम बाण कामेश के नष्ट हुए तत्काल, भय से कंपित हो उठा निकट जान निज काल।
ओ सेना सहित पराजित आहत, मदन हुआ ऋषि चरणों पर नत। बोला आर्त वचन अति दीन, क्षमा क्षमा है ध्यान प्रवीण। कामदेव पर ऋषि प्रवर तनिक हुए नहीं रुष्ट। स्नेह सिक्त कह कर वचन किया उसे संतुष्ट। अनुमति पाकर शीश नवा कर मनमथ अपने धाम सिधारा। इंद्र सभा में नारद जी ने यह वृत्तांत सुनाया सारा। यह सुनकर सब विस्मित रह गए, यह सुनकर सब विस्मित रह गए। जगत जई ध्यानी से हारा। नारद जी की बड़ाई करके बोले विष्णु को नमन हमारा। देवर्षि की बड़ाई करके बोले हरि को नमन हमारा। शिव की ओर चले नारद मुनि, इंद्र सभा से लेके बड़ाई।
काम पराजय अपनी विजय की सारी कथा शिव जी को सुनाई।
श्री हरि से ये कथा मत कहना, श्री हरि से ये कथा मत कहना, विनती करूं मैं सुनो मुनिराई। यद्यपि मुनि के हित की कही शिव जी ने, तथापि उन्हें नहीं भाई। अहम के मद में पथ भूले को, आगे पीछे पड़े न दिखाई।
हर इच्छा बिन कुछ नहीं होता, करता कारक कर्म वही है।
नर के मन पे वचन पे कर्म पे हर के हाथ की मोहर लगी है।
तिल भर ज्ञान जिसे दे उसके, तिल भर ज्ञान जिसे दे उसके पथ में अहम की भीत खड़ी है। हरि सर्वोपरि हरि के आगे तेरी चली है न मेरी चली है। हरि सर्वोपरि हरि के आगे तेरी चली है न मेरी चली है। ब्रह्मलोक में आ गए मुनि होकर मन खिन्न, अपने को गिनने लगे सुर नर मुनि से भिन्न। संगीत कला में पारंगत मुनि वीणा मधुर बजाते हुए।
लोग क्षीर सिंधु में आ पहुँचे नारायण के गुण गाते हुए।
श्री रमा निवास ने निज प्रिय वर का प्रेम सहित सम्मान किया। त्रिभुवन में रमते योगी से फिर कुशल क्षेम त्रिभुवन का लिया। यद्यपि शिव जी ने बरज दिया था काम प्रसंग सुनाने से,
नारद तथापि नहीं रोक सके अपने संग घटित बताने से।
रघुनाथ कमाया जाल जटिल कौन ऐसा है जो भेद सके। मोहित होने से
बच पाए
मानव क्या
वेद पुराण थके।
भगवान करके शुष्क मुख कोमल वचन कहने लगे,
ऐसे वचन सुनकर जिन्हें सुनने की और इच्छा जगे।
एक स्थान रहने पर तुम्हें जब हम न प्रेरित कर सके,
सामर्थ्य क्या फिर मदन की जो तुमको मोहित कर सके। सामर्थ्य क्या फिर मदन की जो तुमको मोहित कर सके।
तुम ब्रह्मचारी धर्मधारी कामना से मुक्त हो, तुम हर समय सविनय हमारे नाम से संयुक्त हो। प्रियवर तुम्हारे चरित पर तिल भर कहीं कालिख नहीं,
सुमिरन तुम्हारा जो जहां कर ले वो पावन हो वहीं। चिंतन तुम्हारा जो जहां कर ले वो पावन हो वहीं। कहने को ऋषि ने कहा कृपा आपकी नाथ,
पर उन वचनों में कहीं था अभिमान का हाथ,
विनय नहीं थी साथ।
नारायण नारायण कहने वाले की दशा देखी जो नारायण ने मन में विचार के।
जान लिया नारद के भक्ति भरे अंतर में अंकुरित हो गए हैं बीज अहंकार के।
सेवक हमारा हुआ अहम करोगी, अब निश्चित ही करेंगे उपाय उपचार के।
ऐसा वृक्ष जिसकी जड़ों में माटी गर्व की है, रख देंगे हम उसे जड़ से उखाड़ के।
ओ ऋषि हरिपद पर शीश नवा कर चले अधिक अभिमान में आकर। तब जो माया की भगवान करूं कुछ उसका यहाँ बखान। तब श्री हरि की माया ने शतयोजन का नगर रचा भारी।
उसकी रचना उसकी सज धज वैकुंठ से भी थी मनहारी।
रति कामदेव जैसे सुंदर उस नगर के रहने वाले थे। उनके वैभव उनके विलास इंद्रों से अधिक निराले थे। नृप श्रेष्ठ शील निधि सर्वोनिधि संपन्न वहां का शासक था।
माया प्रेरित माया कृत माया पति का परम उपासक था।
उसकी कन्या थी विश्व मोहिनी सबका मन हरने वाली। विश्वेश्वरी विश्वजयी लक्ष्मी को भी मोहित
करने वाली।
ओ जिसे रचा हरि की माया ने उसकी महिमा कौन बखाने। करने भक्तों का कल्याण क्या क्या खेल रचे
भगवान। स्वयं हेतुवर स्वयं चुनेगी सुंदरी राजकुमारी। यह सुनकर प्रत्याशियों का वहां जुड़ गया मेला भारी।
भ्रमते भ्रमते नारद ऋषि जा पहुँचे उसी नगर में, जहाँ स्वयंवर को लेकर कौतूहल था घर घर में।
सुन विवरण देवर्षि वहां के राजमहल में आए। कर पद प्रक्षालन राजन ने आसन पर बैठाए।
राजकुमारी को ऋषि की सेवा में करके उपस्थित किया निवेदन, इसके गुण दोषों से कराएं परिचित। ऋषिवर रूपसी देख कर भूले योग विराग, भूल स्वयं को भूल गए ध्यान तपस्या त्याग। कन्या देख सुलक्षणा करने लगे विचार, भाग्यवान जिस कंठ में डालेगी ये हार। ओ अजर अमर वह हो जाएगा, चारों ओर विजय पाएगा। यहाँ जुड़े जो धनपति भूप, कोई नहीं इसके अनुरूप। ओ राजा को कुछ सुगुण बताकर यह विचार करने लगे मुनिवर, कौन जतन करे कौन उपाय, जिससे ये मणि उनको मिल जाए। ओ जप तप से ये प्राप्त न होगी, योगी नहीं इसको उपयोगी। कौन जतन करे कौन उपाय, जिससे ये मणि उनको मिल जाए।
मुनिवर ने अनुभव किया यह दुख पहली बार, नहीं उनका कहीं ठौर है, नहीं कोई परिवार।
इसके लिए तो चाहिए रूप रत्न का कोश, यायावर के संग से नहीं होगा संतोष। ओ तुम ही करो सहाय विधाता, रूप योग में जुड़ जाए नाता। कौन जतन करे कौन उपाय, जिससे ये मणि उनको मिल जाए। हरि से मांगूं रूप में जाकर, पर इस कार्य में देर लगेगी।
क्या होगा मेरे लौटने तक यदि यह दूजे वर को वर लेगी।
मैं हरि प्रिय हरि मेरे हितैषी, मैं हरि प्रिय हरि मेरे हितैषी, उनकी कृपा ही आश्रय देगी। मानी उन्होंने जो बात मेरी, तो ये रूप की राशि मुझी को मिलेगी। मुझ पे कृपा की दृष्टि हुई तो ये रूप की राशि मुझी को मिलेगी। नारायण प्रिय भक्त ने की बहुभांति पुकार, प्रकट वहीं पर हो गए माया के अवतार। स्वामी को सन्मुख देखा तो दास के नेत्र सजल हो आए।
निश्चित होंगे सफल मनोरथ, सोच के मन ही मन हर्षाए।
अचल अटल कैसे हुए दुर्बल, अचल अटल कैसे हुए दुर्बल, धीर मति कैसे भरमाए। यद्यपि हरि से कुछ भी छुपा नहीं, तो भी मन के भेद बताए। घट घट वासी घट घट बैठे, तो भी मुनि पट घट के हटाए।
सेवक प्रिय अब कीजिए सेवक पर उपकार, श्री हरि मुझको दीजिए अपना रूप उधार। ओ करके भगवन मेरी भलाई, आज सफल कीजिए सेवकाई। एक ही नाम है मेरे पास, उस पर ही मुझको विश्वास।
हो देख के प्रभु निज माया का बल, हंस बोले ज्यों बालक चंचल।
आप हमें प्रिय जैसे प्राण, करेंगे वह जिसमें कल्याण। बोले श्री हरि सुनिए मुनिवर, आप स्वयं हैं प्राकृत योगी। याचना योगी सुलभ करेंगे तो हम भी होंगे सहयोगी। वैद्य को पथ्य कभी नहीं देता, वैद्य को पथ्य कभी नहीं देता, रोए के मचले के हट करे रोगी। मात पिता गुरु ईश्वर जाने, प्रिय की रक्षा कैसे होगी। योगी मोह में यदि पड़ जाए तो उससे भले सांसारिक भोगी। मुनि मैंने भी आपके हित की ली है ठान, ऐसा कहकर हो गए श्री हरि अंतर्धान। मायावश मुनि के हुए बोध ज्ञान सब नष्ट, उसको भी न समझ सके जो हरि कह गए स्पष्ट। सीताराम चरित अति पावन,
मधुर सरस और अति मन भावन।
पुनी पुनी कितने हूँ सुने सुनाए।
हिय की प्यास बुझत न बुझाए।